Good morning students, welcome to Pioneer Convent School. Today we will start reading the chapter Animals Around Us. Around मतलब आसपास अस हमारे animals, हमारे आसपास जो भी animals हैं, जिस तरहां के animal हैं, उनसे हमें जो help मिलती हैं, आज हम भो सब study करेंगे. So first of all, we will read domestic animals. Domestic का मतलब होता है घर से related, जो हमारे घरेलू जानवर होते हैं. For example, cats, dogs, fish and rabbits. These are pet animals. हम अपने हों पे cat को, dogs को, या fish को, rabbits को as a pet रखते हैं. We keep them in our homes. हम उन्हें अपने घर में रखते हैं. Pets help us in many ways. Pets help, help करते हैं. अस हमें in many ways बहुत सारे तरीकों से. जैसे की देखो, dogs guard our homes. Dogs guard मतलब रक्षा करते हैं. Our homes हमारे घरों की. Cats scare away mice. Cats square away का मतलब होता है, डरा के भगा देना. Cats mice को, मींज चूहों को scare away, डरा के भगा देती हैं. horses, camels, आपको इन सब की हिंदी पता होगी न. Horses, घोडे, camels, oot, cows, गाए, goats, बक्रिया, sheep, भेड, and hens. और जो मुर्गियां होती है, they are farm animals. उन्हें हम अपने farm animals कहते हैं. यानि कि वो हमारे खेतों में हमारे साथ रहते हैं. they work for us. वो हमारे लिए काम करते हैं. कैसे काम करते हैं? horses और camel वेट उठाने के काम आते हैं, जो बहुत भारी चीज़ें होती हैं, उनको उठाने के काम आते हैं. एक जगा से दूसरी जगा सामान ले जाने में help करते हैं. काव हमें milk देती हैं, goat से हमें milk मिलता है, sheep से हमें wool मि मिलती हैं, और hence हमें क्या देती हैं? eggs देती हैं. Now see, pet animals and farm animals are called domestic animals. जो pet animals होते हैं, जिने हम अपने home पे रखते हैं, जैसे की cats, dogs, etc. and farm animals, जो मैंने अभी-अभी आपको बताये, horses, camel, etc. ये इन दोनों को मिला के हम कहते हैं, domestic animals. How animals are useful to us? Animals हमारे लिए useful कैसे होते हैं? We will see again, number one, they give us food. वो हमें खाना देते हैं, कैसे खाना देते हैं? C, cows, buffaloes, camels and goats. ये four animals हैं, who give us milk. ये हमें milk देते हैं. Next, we use milk. हम milk को use करते हैं, to make, बनाने के लिए, क्या बनाने के लिए? Ice cream, butter, cheese, चीज होता है, पनीर, and curd, दही, hens and ducks. जो hens और ducks होती हैं, they give us eggs. वो हमें eggs देती हैं. Clear हो गया? Next, some people, कुछ लोग, eat, खाते हैं, the flesh, flesh of gods, hens and fish. कुछ लोग, बक्रियों का, मुर्गियों का and fish का flesh खाते हैं. We get honey from honey bees. और honey bees से, honey bees से, हमें क्या मिलता है? Honey मिलता है. This is honey bee. Honey bee एक beehive. Beehive होता है, honey bee का home. और इस home से हमें मिलता है honey. Now, they make our work easy. जो animals होते हैं, वो हमारे work को easy बना देते हैं, आसान कर देते हैं. कैसे आसान करते हैं? Let's see. डंकी, डंकी, गधे, म्यूल्स, खच्च, कैमल्स, उट, होर्स, घोडे, एलेफेंट्स और हाथी, कैरी उठाते हैं, हैवी लोड्स, भारी चीजों को for us हमारे लिए. They help us, वो हमें help करते हैं, travel करने में, from one place to another, मतलब जब एक जगा से दूसरी जगा हमें यात्रा करनी हो, तो ये animals हमें help करते हैं. Bullocks means bell, help करते हैं, farmers, किसानों की to flow their fields, उनके खेतों में, हल चलाने में, ये देखो. ये bell है, and farmer है, जो खेतों में, हल चलाने में, ये हमें help करते हैं, horses, एक जगा से दूसरी जगा सामान ले जाने में, donkeys, weight उठाने में, और elephant भी, भारी सामान को उठाने में, हमें help करते हैं. They do help us, और भी animals हैं, जो हमें help करते हैं, see, we get wool from the fur of sheep, sheep की body पे, जो ये fur होती है, इससे हमें wool मिलती है, wool is used, wool को use किया जाता है, to make woolen clothes, सर्दियों वाले कपड़े, उनी कपड़े बनाने में, wool का use होता है, such as, जैसे की, sweaters, shawls, they keep us warm in winter, जो sweaters होती हैं, shawls होती हैं, वो हमें winter में, सर्दियों में warm रखती हैं, means, गरम रखती हैं, now, we get silk, हमें silk मिलता है, from silk worms, silk के worms होते हैं, silk thread is used, silk का thread used किया जाता है, to make cloth और उससे silk cloth बनता है, ये silk warm होता है, एक तरीके का कीडा होता है, फिर इससे silk का thread बनता है, और इससे silk cloth बनता है, जैसे की sheep की fur से पहले क्या बना, wool, और wool से बनती है, sweater, shawls, etc. Another thing we get from the animal is leather, leather is made, leather को बनाया जाता है, from the skin of dead animals, जब animals dead हो जाते हैं, तो उनकी skin उतार के, उसकी थोड़ी rubbing, polishing करके, leather बनता है, किस animals की dead skins हैं, जैसे की buffaloes, camels, snakes, and crocodiles, crocodiles, muggermach, snakes, saan, camels, moot, buffaloes, bhains, इन जानवरों की skin से leather बनाया जाता है, और फिर leather is used, leather को use किया जाता है, to make bags, bags बनाने में, shoes, shoes बनाने में, belt, belt बनाने में, और jackets बनाने में, next, caring for animals, we must take care of domestic animals, हमें domestic animals की care करनी चाहिए, means, देख भाल करनी चाहिए, we must be gentle to them, हमें उनके साथ gentle होना चाहिए, means, हमें उनके साथ kind होना चाहिए, we should give them enough food, हमें उन्हें enough, काफी food देना चाहिए, to eat खाने के लिए, and clean water to drink, और साफ पानी पीने के लिए, we should bathe our pets regularly, अपने pets को regularly हमें नियमित रूप से बेद नहलाना चाहिए, जब वो कभी बिमार हो जाए, तो we should take them to an animal doctor, तो हमें उन्हें animal doctor के पास ले जाना चाहिए, so students, in this chapter, we learned that animals are very useful for us, they give us many things, they do many tasks for us, so we should take care of all the animals,